नमस्कार, मैं हिमांशी, स्वागत है आपका हमारे शो cinema affairs में। आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा और तापसी पन्नू की दोबारा फिल्म के बाद इस बार दर्शकों ने हिंदी सिनेमा की अपकमिंग फिल्म Brahmastra को सबक सिखाने का मन बनाया है। इस चक्कर में एक बार फिर सोशल मीडिया पर Brahmastra हैशटैग ट्रेंड कर रहा है। लोग इस फिल्म को बॉयकॉट करने की मांग कर रहे हैं। फिल्म को लेकर चल रहे बॉयकॉट की मांग पर बॉलीवुड अभिनेता अमिताभ बच्चन भड़क गए। अमिताभ बच्चन ने अपने ट्विटर अकाउंट पर बॉयकॉट ट्रेंड की तरफ इशारा करते हुए ट्वीट किया। उन्होंने लिखा, कुछ बातें करने का मन करता है, पर करे तो करे कैसे, हर बात की तो आजकल बात बन जाती है। Brahmastra फिल्म को लेकर बॉयकॉट की मांग तब शुरू हुई जब एक इंटरव्यू के दौरान आलिया भट्ट से बॉयकॉट ट्रेंड पर सवाल किया गया। इस पर आलिया ने कहा कि अब मैं मौखिक रूप से खुद का बचाव नहीं कर सकती और अगर आपको ये मैं पसंद नहीं हूँ तो मुझे मत देखिए। उन्होंने कहा कि इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती क्योंकि लोगों के पास कुछ ना कुछ बोलने के लिए ज़रूर रहेगा। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फिल्मों से उन्हें साबित कर दूंगी कि मैं वास्तव में उस जगह के लायक हूँ जिस पर मैं फ़िलहाल हूँ। इसके बाद लोगों ने आलिया भट्ट को नसीहत दी और उनका इतिहास उन्हें याद दिला दिया। कुछ लोगों ने तो आलिया भट्ट और उनकी फैमिली के कनेक्शंस मुंबई में हुए 26/11 टेरर अटैक से भी जोड़ा। Brahmastra फिल्म में मुख्य किरदार में नजर आने वाले रणबीर कपूर भी इस ट्रेंड को लेकर घिरते दिख रहे हैं, जहां उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान कहा था, Dad told me never to do a film that need me to wear a dhoti, यानी मेरे पिता ने मुझे कहा था कि ऐसी कोई फिल्म मत करना जिसमें तुम्हें धोती पहननी पड़े। हालांकि रणबीर ने ये नहीं बताया कि व्हाट्स रॉन्ग विद धोती। बॉलीवुड और इनके एक्टर्स आज जिस कंडीशन में हैं उसके लिए उनके ये सेंसलेस बयान ही जिम्मेदार हैं। ये स्टार्स भूल जाते हैं कि इन्हें स्टार्स किसने बनाया है। अयान मुखर्जी निर्देशित फिल्म Brahmastra में अमिताभ बच्चन, आलिया भट्ट, रणबीर कपूर, नागार्जुन और मौनी रॉय मुख्य किरदार में नजर आने वाले हैं। ये फिल्म सिनेमाघरों में 9 सितंबर 2022 को रिलीज होगी। And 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 Dalla gems of Bollywood is now the top trend in Twitter by Pakistan. जिसको अपने मुल्क की खबर नहीं वो हिंदी सिनेमा पर बात कर रहे हैं। ट्विटर पर एक अकाउंट है जिसका नाम है gems of bollywood. ये अकाउंट लंबे समय से बॉलीवुड की एंटी हिंदू फिल्मों और एजेंडे को बेनकाब करता है। इससे बौखलाए Pakistan ने gems of bollywood को दल्ला बताते हुए निशाना बनाया है। हालांकि ये कोशिश नाकाम निकली। आपको बता दें, ये अकाउंट ट्विटर के भी निशाने पर अक्सर रहा है और कई बार इसे टारगेट बनाकर डिलीट भी करवा दिया गया। हालांकि इस अकाउंट को फिर रिस्टोर भी करवा दिया गया है। Pakistan द्वारा निशाना बनाए जाने पर ट्विटर पर सपोर्ट gems of bollywood भी ट्रेंड होने लगा। लोगों का मानना है कि बॉलीवुड को अपनी फिल्मों में हिंदू कल्चर को ध्यान में रखते हुए फिल्में बनानी होंगी। इस ट्रेंड पर बीजेपी नेता कपिल मिश्रा ने ट्वीट करते हुए लिखा, full and total support for gems of Bollywood, targeted campaign against it will not work.
Indian cinema need to change and it need to respect the sentiments of viewers. Anti India and anti Hindu cinema will be rejected. Twitter पर gems of bollywood को पूरा सपोर्ट मिल रहा है और एंटी हिंदू फिल्में बनाने वाले डायरेक्टर्स और एक्टर्स को लगातार बॉयकॉट करने की मांग की जा रही है। अगर आपको हमारा ये शो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।